अब बात करेंगे चीतों के इंतजार की जो कि अब खत्म होने वाला है बड़ी जानकारी आपको देते चले नावी विया से चीतों के लाने के तैयारी लगभग पूरी हो गई है नावी विया से मदप्रदेश पहुंचेंगे आठ चीते पी-म मोधी चीतों को खुनो नैशनल पार्क में चोड़ेंगे और चीतों को लाने के लिए नावी विया से पहुंचे है इस वक्त की बड़ी और रहम जानकारी आपको बताते चले कि खुनों पूरी तैयार है चीतों के लिए बस वागत की देरी है ऐसे में इंतजार अब कु प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी अपने जन्म दिन के दिन चीतों को कूनो नैशनल पार्क में छोड़ेंगे और इसी के साथ ही जो साथ दशक का इंतजार है वो खत्म होगा चीतों को लाने के लिए नामी विया स्पेशल विमान पहुश चुका है ऐसे में अब इंतजार है कि कब तक उस विमान की वापसी होगी और वापसी के साथ ही चीतों को भी लाया जाएगा साथ ही साथ कूनो नैशनल पार्क में जब प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी द्वारा उन चीतों को शोड़ा जाएगा जो इंतजार था वो अब खत्म हो जाएगा और उसी इंतजार के साथ देखे सब बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं और जो विमान है विमान जो ले जाया जा रहा है नामी व्यार जिस विमान पे लेकर चीतों को लाया जाएगा ऐसे में विमान भी खासतोर पर तयार किया गया है उन चीतों के स्वागत के लिए जो तैयारी है वो भी लगभ बहुत तयारी पूरी कर ली गई है और अब इंतजार है चीता देखें तस्वीर आपको दिखा रहे हैं जहां स्पेशल जहाज बनाया गया है इसके लिए और साथी साथ उनके जो स्पेशल जहाज है उसमें पीते का मोधी बना हुआ है और यही चीज आतुशन का केंद्र बन हुआ है इसी विमान को नामी विया ले जाया जा रहा है और ले जाया गया जहाँ पर नामी विया पहुंच चुका है बाहर की तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं दो तस्वीरे हैं जहां एक अंदर की तस्वीर है जहाज के वहीं एक बाहर की तस्वीर यह special विमान नामी विया पहुच्चा है चीतों को लेने के लिए और आप तस्वीरों देखके आप अंदाज लगा सकते हैं कि कितनी जबरदस्त तयारी की गई हैंगी यह दो तस्वीरे देखें पहली तस्वीर उस प्लेन के अंदर की है जिसमें यह आठ चीते भारत लाए जाएंगे और दूसरी तस्वीर प्लेन के बाहर की यह प्लेन नामी विया पहुच चुका है और इसी special जहाज पे यह चीते भारत की धरती पर लाए जाएंगे जिसके बाद जिस सत्तर दिशक का इंतजात है वो समाप हो जाएगा और भारत में चीतों की एंजरी हो जाएगी